नमस्कार साथियों, मैं धर्मेंद्र रघुवंशी आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। साथियों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कक्षा 5वीं और 8वीं के वार्षिक परीक्षा परिणाम के बारे में। जी हाँ साथियों, हाल ही में कक्षा 5वीं और 8वीं की वार्षिक परीक्षाएं संपन्न हुई हैं। उनकी जो उत्तर पुस्तिकाएं हैं उनका मूल्यांकन कार्य भी कर लिया गया है और उनको जो अंक प्रदान किए गए थे संबंधित शिक्षकों द्वारा अपने अपने विद्यार्थियों के जो प्राप्तांक हैं उनको पोर्टल पर अपलोड भी कर दिया गया है। अब ऐसे में जो रिजल्ट है वह जल्द ही जारी किया जाएगा। तो साथियों, मैं आपको यहाँ पर बता दूं, इस बार कक्षा 5वीं और 8वीं का जो वार्षिक परीक्षा परिणाम है वह सीधे भोपाल से जारी किया जाएगा और उनको प्राप्त होने वाली जो अंक सूचियाँ हैं वो भी भोपाल से ही प्रदान की जाएंगी। चूँकि इस बार रिजल्ट में एकरूपता लाने के लिए, या हम यूँ कह सकते हैं कि कक्षा 5वीं और 8वीं की जो परीक्षाएं हैं काफ़ी लंबे समय बाद बोर्ड परीक्षा के तर्ज पर ली गई हैं और कक्षा 10वीं और 12वीं की भांति उनका जो परीक्षा परिणाम है वह भी एक साथ राज्य स्तर से यानी कि भोपाल से जारी किया जा रहा है। ऐसे में जो आंकड़े शिक्षक साथियों के द्वारा पोर्टल पर दर्ज कराए गए हैं तो काफ़ी शिक्षक साथियों के द्वारा अभी भी जो डाटा है वह संबंधित विद्यार्थियों का पोर्टल पर अपलोड नहीं करा गया कराया गया है, इसलिए रिजल्ट में कहीं ना कहीं देरी हो रही है। चलिए मैं आपको कक्षा 5वीं और 8वीं के वार्षिक परीक्षा परिणाम से संबंधित एक न्यूज़ आप लोगों को दिखा देता हूं। आप देख रहे होंगे 5वीं तथा 8वीं के बच्चों का डाटा फीड नहीं, रिजल्ट अटका। 12 साल बाद फिर बोर्ड हुई कक्षा 5वीं 8वीं के परीक्षा परिणाम डाटा फीडिंग में देरी होने से अटक गया। इन दोनों कक्षाओं को छोड़कर सभी स्कूली कक्षाओं का परिणाम घोषित हो गया। पहली बार बोर्ड की तर्ज पर भोपाल से तैयार हो रही मार्कशीट में 10वीं 12वीं की तरह ही बच्चों की पूरी डिटेल दर्ज की जाएगी। परिणाम भी एक साथ भोपाल से जारी होगा। पहली बार बोर्ड जैसी मार्कशीट होने से 5वीं 8वीं के बच्चों का पूरा डाटा जुटाना शिक्षकों के लिए मसंगत मशक्कत का काम हो गया है। किसी ने आधार कार्ड तो किसी ने समग्र आईडी से बच्चों की डिटेल निकालकर उनके डाटा ऑनलाइन दर्ज कर दिए, लेकिन यह काम परीक्षा व मूल्यांकन खत्म हो जाने के बाद भी अब तक नहीं निपटा। प्रदेश भर के स्कूलों से डाटा फीडिंग होने के बाद ही मुख्यालय स्तर से 5वीं 8वीं की परीक्षा का परिणाम घोषित हो सकेगा। इसको लेकर सोमवार को मुख्यालय स्तर से कि बीसी के माध्यम से प्रदेश भर के शिक्षा अधिकारियों की बैठक के बाद ही तय होगा कि इन दोनों कक्षाओं का परीक्षा परिणाम कब घोषित होगा। पाँचवीं और आठवीं के बच्चों को कंप्यूटरीकृत मार्कशीट मिलेगी। कक्षा 5वीं 8वीं के बच्चों को इस साल पहली बार कंप्यूटरीकृत मार्कशीट मिलेगी। मार्कशीट भी कक्षा 10वीं 12वीं की तर्ज पर ही सीधे भोपाल से तैयार होगी। हालांकि मार्कशीट वितरण के लिए स्थानीय स्तर पर ही ऑनलाइन प्रिंट आउट निकालने की प्रक्रिया पर फिलहाल चर्चा चल रही है। जिले भर में बावन हज़ार चार सौ सत्तर छात्रों का डाटा हुआ फीड। जिले भर में, ये मुरैना जिले की खबर है, बावन हज़ार चार सौ सत्तर छात्र 8वीं व 5वीं कक्षा में दर्ज हैं। हमारे जिले का डाटा तीन दिन पहले ही सौ प्रतिशत फीड हो गया था। कुल जिलों में काम अधूरा था, जिनकी फीडिंग भी दो मई की सुबह कंप्लीट हो गई। संभवतः एक दो दिन में रिजल्ट घोषित हो जाएगा। ये शिवराज शर्मा जो बीआरसीसी है मुरैना के, उनका स्टेटमेंट था। तो साथियों, समाचार पत्रों के माध्यम से भी आप इस खबर को समझ सकते हैं। इस बार कक्षा 5वीं और 8वीं के जो छात्र छात्राएं हैं उन्हें कंप्यूटरीकृत मार्कशीट प्रदान की जाएगी। हालांकि इसके बारे में एक बात कही गई है, वो इस खबर के माध्यम से आपने पढ़ा भी होगा कि प्रक्रिया यह चल रही है कि ऑनलाइन इनके जिले स्तर पर प्रिंट आउट निकाले जाएं और उस आधार पर छात्र छात्राओं को इनका वितरण कर दिया जाए। तो साथियों, संभावना यही है कि जो भी डाटा फीड नहीं हुआ है वह आने वाले एक दो दिन में फीड हो जाएगा और जल्द ही कक्षा 5वीं और 8वीं का रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा। तो साथियों, ये थी कक्षा 5वीं और 8वीं के परीक्षा परिणाम से संबंधित काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी। कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और ऐसी महत्वपूर्ण जानकारियां समय-समय पर आप लोगों को मिलती रहें, इसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। बहुत-बहुत धन्यवाद मित्रों।